नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. भले ही लोग K K Pathak की आलोचना कर रहे हों, लेकिन K K Pathak के कारण Bihar की शिक्षा व्यवस्था में काफी बदलाव देखने को मिल रहे हैं। एक तरफ जहां K K Pathak के आने से और K K Pathak के कड़े-कड़े फैसले से Bihar की शिक्षा व्यवस्था में सुधार हो रही है, तो वहीं चोरी सिस्टम को लेकर Bihar की शिक्षा व्यवस्था सुधर रही है। देखिए, आप मेरा नाम मत बता दीजिएगा, मेरा कॉल, मेरे कॉल को रिकॉर्ड मत कीजिएगा। हम आपको बता रहे हैं कि K K Pathak के आने के बाद शिक्षा विभाग में एक बहुत बड़ी चोरी रुक गई है। आपको जानकर हैरानी होगी कि शिक्षा विभाग में ये चोरी सबसे ज्यादा होती है। प्राथमिक, मध्य और उच्च विद्यालयों में ये चोरी रोजाना होती है। इसके अलावा प्रखंड कार्यालय और जिला शिक्षा कार्यालय में भी ये चोरी होती है। स्कूलों में रुकने वाली इस चोरी के बारे में एक शिक्षक ने जब एक चैनल को बताया तो मानो कि हड़कंप मच गया। उसके बाद उनका जो जवाब था वो काफी चौंकाने वाला था। उन्होंने जो बताया उसके मुताबिक Bihar के विद्यालयों और शिक्षा विभाग के कार्यालय में समय की बड़ी चोरी होती है। इस चोरी पर किसी का लगाम नहीं था। इस चोरी की वजह से स्कूल में पढ़ाई बाधित होती थी। इस चोरी की वजह से कोई भी काम नहीं हो पाता था। आइए हम जानते हैं कि स्कूल में चलने वाली समय की चोरी का पूरा मामला क्या है। बक्सर जिले के एक मध्य विद्यालय में निष्ठा के साथ बच्चों को पढ़ाने वाले शिक्षक काफी खुश थे। वो स्कूल में पढ़ाते थे, उस वक्त अन्य शिक्षक अभी घर से स्कूल नहीं पहुंचे होते थे। वहीं शिक्षक का कहना है कि दो बजे ही निकल जाते थे। सुबह आकर हाजिरी बनाना, बारह बजे से दो बजे के बीच काम की बात करके विद्यालय से निकलना उनकी दिनचर्या मानो थी। अब ऐसा नहीं है। ये शिक्षक समय से आते हैं, हाजिरी बनाते हैं और पाँच बजे तक स्कूल में बने रहते हैं। उस हिसाब से आप समझ लीजिए कि समय की कितनी बड़ी चोरी K K Pathak की वजह से रुक गई है। अब लोग जवाबदेही समझ रहे हैं। K K Pathak के आने से पहले जिसे मन करता था वो स्कूल से गायब रहता था, अगले दिन आकर हाजिरी बना देता था। अब ये संभव नहीं है। अब लगातार स्कूलों में अधिकारियों का दौरा होते रहता है, उसकी वजह से शिक्षक पंक्चुअल हो चुके हैं, समय पर आते हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं। ये सारी स्थितियां सिर्फ एक इंसान के आने से बदली है। बक्सर जिले के ब्रह्मपुरा प्रखंड के प्राथमिक स्कूल में पढ़ने वाले शिक्षिका बताती हैं कि पहले स्कूल में बिना कोई जानकारी दिए शिक्षक गायब हो जाते थे। जब कभी जांच होती थी तब बैक डेट की छुट्टी का आवेदन लगा देते थे। अब ऐसा नहीं होता है। सरकार की ओर से नियोजित शिक्षकों को साल में कुल सोलह सीएल अवकाश मिलते हैं। अब लोगों को जाना होता है तो बाकायदा सीएल लेकर जाते हैं।
Bihar की शिक्षा व्यवस्था इस तरह से बदहाल थी कि यहाँ पर शिक्षक समय की चोरी करते थे। जब मन करता था तो टीचर्स स्कूल में आते थे, अटेंडेंस लगाते थे और जब मन जब करता था वो चले जाते थे। कई शिक्षक तो Bihar के ऐसे थे जो महीने में एक बार स्कूल जाते थे, अटेंडेंस बनाकर वापस आ जाते थे। लेकिन Bihar शिक्षा विभाग के एसीएस K K Pathak ने जब से ये पदभार संभाला है, Bihar के शिक्षकों को मानो कि सही राह पर लेकर आ गए हैं। अब Bihar के शिक्षक 9 बजे सुबह जाते हैं और शाम के 5 बजे आते हैं। अब बच्चों को पढ़ाते हैं स्कूल में, जो उनका काम है पढ़ाने का वो कार्य करते हैं, ना कि बेमतलब बेफिजूली बातचीत करते हैं और जब मन जब करे वो स्कूल से निकल जाते हैं। और इसको लेकर Bihar के कई शिक्षक काफी ज्यादा खुश हैं। वैसे शिक्षक खास करके खुश हैं जो बच्चों को सचमुच पढ़ाने के लिए स्कूल जाया करते थे।